नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB tech में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि awes यानी आर्मी पब्लिक स्कूल के अंतर्गत जो टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी की भर्तियां आई हुई हैं, जिसकी परीक्षा 19 फरवरी और 20 फरवरी 2022 को प्रस्तावित है। इस परीक्षा को आप फर्स्ट अटेम्प्ट में कैसे qualify कर सकते हैं, कुछ स्ट्रेटजी, कुछ tips आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। चलिए सबसे पहले दोस्तों हम ये देख लेते हैं कि PRT, TGT और पीजीटी का जो आपका exam pattern है वो क्या है, उसके हिसाब से हम फिर डिस्कस करेंगे कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए, किसको ज़्यादा वेटेज देना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास ये नोटिफिकेशन है, ठीक है। नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो government job centre dot com पर अवेलेबल है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर पार्ट ए सिलेबस दिया है। आपको बता दें कि आर्मी पब्लिक स्कूल में भर्तियों के लिए आपका स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होता है और इस, जो इस एग्ज़ाम को qualify करेगा उसको स्कोर कार्ड मिलेगा। एग्ज़ाम को qualify करने के लिए मिनिमम 50% मार्क्स लाना कंपलसरी है, यानी पास मार्किंग आपके 50% रहेगी। वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी आपकी परीक्षा में होनी है। तो यहाँ पर देखिए ये आपके पास पार्ट ए का सिलेबस है। पार्ट ए उन लोगों के लिए है जो लोग या तो प्राइमरी में शामिल होना चाहते हैं, पीआरटी के लिए आवेदन किए हैं, या टीजीटी और पीजीटी के लिए भी आवेदन किए हैं, तब भी आपको पार्ट ए को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। पार्ट ए को आप जो एक तरीके से देखा जाए तो कंपलसरी है सभी के लिए, यानी प्राइमरी के लिए तो है ही, साथ में टीजीटी और पीजीटी के लिए भी पार्ट ए कंपलसरी और उसमें पास होने के लिए आपको 50% मार्क्स लाना ज़रूरी है। अब देखिए पार्ट ए जो रहेगा ये इसमें आपके कुल मिलाकर के जो पेपर होगा पार्ट ए ये तीन सेक्शन में डिवाइड होगा। पहला सेक्शन होगा आपका बेसिक जीके का, यानी स्टैटिक जीके आप मान सकते हैं, ठीक है। और स्टैटिक जीके के अंदर क्या-क्या आएगा तो यहाँ पर देखिए लिखा है फैक्चुअल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, फैक्ट पर आधारित, ठीक है। और ये जो क्वेश्चंस होंगे आपका सोशल साइंस से संबंधित होंगे और जनरल साइंस से संबंधित क्वेश्चंस होंगे। और इसके लिए यहाँ पर बोला गया है कि एनसीईआरटी की जो टेक्स्ट बुक होती है सिक्स टू टेंथ, इसको आप लोग पढ़ सकते हैं, इससे आपके क्वेश्चंस यहाँ पर कवर हो जाएंगे, ठीक है। साथ में यहाँ पर मेंटल एबिलिटी से संबंधित क्वेश्चंस भी होंगे और कॉम्प्रिहेंशन से संबंधित क्वेश्चंस होंगे। तो ये कुल मिलाकर के बेसिक जीके से आपके 28 क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, जिनका सीरियल नंबर 1 से 28 के बीच होगा, ठीक है। अब जो दूसरा पार्ट होगा वो आपका इसमें सेक्शन बी होगा। इसमें आपके सारे क्वेश्चंस करंट अफेयर से संबंधित होंगे और इसमें जो आपके क्वेश्चंस होंगे ये भी 28 क्वेश्चन इसमें भी होंगे, ठीक है। और इसमें सेक्शन बी में क्या-क्या क्वेश्चन आएगा, सब टॉपिक क्या है, तो नेशनल लेवल करंट अफेयर, जो नेशनल लेवल का करंट अफेयर है वो पूछा जाएगा। साथ में इंटरनेशनल यानी नेबरहुड लेवल का जो करंट अफेयर है वो पूछा जाएगा आपसे। और international event which impact India, ठीक है, तो ये भी आपसे पूछा जाएगा। तो कुल मिलाकर के तीन टाइप के यहाँ पर करंट अफेयर आपको मिलेंगे। और इस करंट अफेयर आपको अगर आप पढ़ना है तो अगर आप करंट अफेयर पढ़ते हैं तो ये आपका सेक्शन क्रैक हो जाएगा। ठीक है, तीसरा जो सेक्शन यहाँ पर रहेगा वो आपके प्रोफेशनल नॉलेज से संबंधित क्वेश्चंस रहेगा, यानी आपने बीएड किया हुआ है या डीएलएड किया हुआ है, ठीक है, तो उससे संबंधित यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर देखिए लिखा है कि बीएड या टीचिंग प्रैक्टिस से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चंस होंगे। साथ में सीबीएसई के जो रूल्स हैं, जो रेगुलेशंस हैं, जो एनईपी है या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इससे संबंधित क्वेश्चन सबसे पूछे जाएंगे। और इंक्लूसिव एजुकेशन एंड इन्फोटेक से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और इसके क्वेश्चंस रहेंगे आपके चौबीस। तो कुल मिलाकर के अट्ठाईस क्वेश्चन आपके जीके से संबंधित आएंगे, बेसिक जीके से। अट्ठाईस क्वेश्चन आपके आएंगे करंट अफेयर से और अट्ठाईस क्वेश्चन चौबीस क्वेश्चन आएंगे आपके इसके प्रोफेशनल नॉलेज से। टोटल क्वेश्चंस पार्ट ए में देखा जाए तो अस्सी क्वेश्चंस होंगे और इसके लिए आपको डेढ़ घंटे का टाइम मिलेगा। ठीक है, तो एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। इस तरीके से यहाँ पर जो पार्ट ए होगा इसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना कंपलसरी, इस हिसाब से चालीस नंबर आपको लाना कंपलसरी है। ठीक है, और वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। तो ये आपका पीआरटी है, ये यानी पार्ट ए है, ये सभी के लिए कंपलसरी है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं टीजीटी के लिए। तो टीजीटी के लिए देखिए जो पेपर होंगे वो दो पेपर होंगे टीजीटी के लिए, पार्ट ए और ये पार्ट बी वाला भी टीजीटी अभ्यर्थियों को देना पड़ेगा। पार्ट ए जो अभी हमने ऊपर डिस्कस किया वो कंपलसरी है। अब देखिए टीजीटी का जो पार्ट बी पेपर होगा इसमें आपके टोटल 120 क्वेश्चंस होंगे। अब ये 120 क्वेश्चन जो हैं इनके लिए चार सेक्शन बनाए गए हैं। अब ये सेक्शन देखिए कैसे हैं। सेक्शन ए जो होगा वो आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड ही होगा, लेकिन यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वो क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक के स्टैंडर्ड के होंगे, जो कि एनसीईआरटी का सिलेबस उसके अकॉर्डिंग होंगे। और इसमें साथ सरल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बेसिक नॉलेज से संबंधित क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, साथ में एप्लीकेशन बेस्ड भी इजी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। इसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो कुल मिलाकर के बयालीस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। ठीक है, सरल वाले। इसका सेक्शन भी होगा, थोड़ा सा मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस होंगे, ये भी क्वेश्चंस आपके बयालीस होंगे। नॉलेज और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस यहाँ पर भी पूछे जाएंगे। इसका जो आपका सिलेबस रहेगा वो क्लास सिक्स से लेकर के क्लास टेन तक का रहेगा आपके सब्जेक्ट का, जिस विषय से आपने फॉर्म भरा है। ठीक है, तीसरा सेक्शन यहाँ पर है, ये भी आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड ही होगा, लेकिन इसका लेवल थोड़ा सा हाई होगा। यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे, एनसीईआरटी का जो सिलेबस है आपके सब्जेक्ट का। ठीक है, नॉलेज बेस्ड और आपका एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। सेक्शन डी जो होगा वो होगा आपका हायर लेवल का क्वेश्चंस, यानी यहाँ पर आपके ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और यहाँ पर जो आपका क्वेश्चंस होगा वह नॉलेज बेस्ड और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। और अगर हम बात करें कितने कितने क्वेश्चंस होंगे तो सेक्शन ए में आपके बयालीस बयालीस क्वेश्चन, सेक्शन बी में बयालीस क्वेश्चन, सेक्शन सी यानी इंटर लेवल के आपके बारह क्वेश्चन, और सेक्शन डी यहाँ पर चौबीस क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो अगर आप हाई स्कूल कर लेते हैं अच्छे से, हाई स्कूल तक पढ़ लिया तो बयालीस क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएंगे। इंटर लेवल भी पढ़ लिया, बयालीस क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाएंगे, चौरासी क्वेश्चन ही हो गए। अगर आप इंटर लेवल का आप अच्छे से यहाँ पर पढ़ लेते हैं, यानी कुल मिलाकर के अगर आप ग्रेजुएशन लेवल का नहीं भी पढ़ते हैं ना, तब भी आपके सामने कुल मिलाकर के छियानवे क्वेश्चंस इन तीनों सेक्शन से आएंगे। तो छियानवे क्वेश्चंस आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। और पास होने के लिए कितना चाहिए? पास होने के लिए 120 क्वेश्चंस टोटल आएंगे, तो सिर्फ आपको 60 क्वेश्चंस यहाँ पर 60 नंबर ही आपको चाहिए होगा। तो अगर आप ग्रेजुएशन नहीं भी पढ़ते तब भी आप बड़ी आसानी से इसको क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं हम लोग आपका पीजीटी के लिए। तो पीजीटी के लिए सिलेबस लगभग लगभग सेम है, ट्वेंटी एक सौ एक सौ बीस क्वेश्चन यहाँ मिलेंगे, दो घंटे की टाइमिंग होगी और वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर भी रहेगी। ये जो पार्ट है आपका पीजीटी के लेवल है, ये आपका क्या है, इसमें तीन सेक्शन डिवाइड बना किए गए हैं। सेक्शन ए बेसिक नॉलेज से संबंधित होगा, जो कि इलेवन ट्वेल्थ का ही होगा सिलेबस यहाँ पर, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ का ही सिलेबस होगा, नॉलेज बेस्ड और एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और दूसरा होगा यहाँ पर ट्वेल्थ लेवल का ये सेक्शन बी होगा, लेकिन यहाँ पर मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस आएंगे और इसके भी बयालीस क्वेश्चन इसके, बयालीस क्वेश्चन इसके होंगे, ठीक है। और यहाँ पर सेक्शन जो सी होगा वो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का होगा, ठीक है। पीजी लेवल का यहाँ पर क्वेश्चंस होगा, जो कि छत्तीस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, नॉलेज बेस्ड और एप्लीकेशन बेस्ड। तो अगर आप पीजीटी के लिए फॉर्म भरे हैं तो आपका पार्ट ए तो कंपलसरी है, वो तो रहेगा रहेगा, साथ में पार्ट बी आपको भी देना पड़ेगा। इसमें भी नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर की रहेगी। इसमें भी अगर आप इंटर लेवल तक ही सारी चीज़ें प्रिपेयर कर लेती हैं अच्छे से, तब भी चौरासी क्वेश्चंस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप ग्रेजुएशन या पीजी नहीं भी करते, सेक्शन छोड़ देते हैं, तब भी आपको जो है चौरासी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और चौरासी में पास होने के लिए कम से कम सिक्सटी नंबर आपको लाना पड़ेगा। अगर सिक्सटी नंबर लेकर के आ जाते हैं तो आप क्वालिफाई हो जाएंगे, क्योंकि पास मार्किंग यहाँ पर भी फिफ्टी परसेंट ही रखी गई है, ठीक है। तो ये तो हो गया exam pattern ब्लूप्रिंट। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको पढ़ना कैसे है। देखिए आपको यहाँ पर एक बात बताते हैं स्पष्ट रूप से। देखिए यहाँ पर लिखा भी गया है कि आपका एग्ज़ाम जो है उन्नीस और बीस फरवरी है, यानी समय बहुत कम है, इसमें समय कम ही रहता है, हर साल समय बहुत कम दिया जाता है। और देखिए यहाँ पर लिखा है अगर आपने पीजीटी और टीजीटी के लिए अप्लाई किया हुआ है, पार्ट बी में आप फेल हो जाते हैं, लेकिन पार्ट ए में अगर आप पास हैं तो आप प्राइमरी लेवल का स्कोर कार्ड जो है ले सकते हैं। और जो आपका एग्ज़ाम होगा वो आपको हंड्रेड में नॉर्मलाइज करके दिया जाएगा। और देखिए यहाँ पर लिखा है कि पास होने के लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स प्रत्येक पार्ट में लेकर के आना कंपलसरी है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपके पहले से तैयारी है, आप पहले से तैयारी करते ही हैं, ठीक है, तैयारी अच्छी है, तो आपको क्या है पूरा अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, प्रैक्टिस कर लेना। लेकिन अगर आपकी बहुत अच्छी तैयारी नहीं है तो पार्ट ए को आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है। इसमें क्या क्या पढ़ना है, ये बेसिक जी की है, इसको आप आराम से पढ़ सकते हैं किसी भी लूसेंट की बुक से, ठीक है, या और भी कई सारी बुक आती है उनसे पढ़ सकते हैं। करंट अफेयर के लिए आप छः महीने का करंट अफेयर ले लीजिएगा, इससे पढ़ लीजिएगा, इसमें पर्याप्त मुझे लगता है हो जाएगा, साल भर का भी पढ़ सकते हैं। और ये जो आपका प्रोफेशनल नॉलेज वाला है, बीएड या टीचिंग स्किल्स वाला, अगर आप यूपी टेट, सी टेट ये वगैरह अगर आप दिए हैं तो ये पोर्शन तो आपको तैयारी होगा, इसमें कोई विशेष मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आपको बता दें कि पार्ट ए के लिए जो है आपका पूरा प्रैक्टिस सेट चाहिए या आपको टेस्ट सीरीज चाहिए या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए, तो ये सारी चीज़ें जो है हमारे एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं। देखिए पार्ट ए का अगर आपको टेस्ट सीरीज चाहिए या कुछ भी चाहिए तो आप लोग इस वेबसाइट पर आ सकते हैं, test series dot government job centre dot com. या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक दिया गया, AB tech online test series, उस ऐप को आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको कहाँ पर जाना है, टीचिंग सेक्शन में जाना है। ये देखिए टीचिंग सेक्शन यहाँ पर है और यहाँ पर आपको जाना है आर्मी वाले में। यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन है आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखिए खुल जाएगा आर्मी पब्लिक स्कूल पीआरटी, ठीक है। तो पीआरटी पर जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखिए आपको टोटल इक्यासी टेस्ट अवेलेबल हैं। इसमें क्या है पूरा दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस पूरा करंट अफेयर अवेलेबल है अब तक वो दो हज़ार उन्नीस से लेकर के, ठीक है। तो आप दो हज़ार इक्कीस और बाईस का ही पढ़ लीजिएगा, बहुत आपका है ये, ठीक है। और बाकी देखिए यहाँ पर क्या क्या अवेलेबल है, तो मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है यहाँ पर, ठीक है। मॉक टेस्ट भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखिए मॉक टेस्ट आठ अवेलेबल है। इसमें अगर सेक्शनल टेस्ट की बात करें तो इंग्लिश के टेस्ट अवेलेबल हैं, ठीक है, हिंदी के भी अवेलेबल हैं और भी कई सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं। मॉक टेस्ट के बाद अगर बात करें आप प्रीवियस ईयर की, तो प्रीवियस ईयर पेपर भी यहाँ पर देखिए अवेलेबल है। तो प्रीवियस ईयर पेपर को जैसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर भी आ जाएंगे। इन सबको हल करेंगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ इतना हम स्कोर कर सकते हैं। डेमो वगैरह लेना चाहें तो डेमो वगैरह भी ले सकते हैं। कई साल के यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर अवेलेबल हैं। और एक चीज़ यहाँ पर और बता दें आपको कि अगर आप आर्मी पब्लिक स्कूल का ये एग्ज़ाम टेस्ट सीरीज लेते हैं तो यहाँ पर जितने ऑल इंडिया लेवल के टीचिंग एग्ज़ाम्स होते हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ये सारे के सारे आपको टेस्ट बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। यानी ऑल इंडिया लेवल की टीचिंग एग्ज़ाम की पूरी तैयारी आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं पार्ट बी को लेकर के, यानी टीजीटी पीजीटी वाले को लेकर के। तो टीजीटी और पीजीटी वालों के लिए हम इतना ही कहेंगे कि आपको पार्ट ए तो वहाँ से मिल जाएगा, जैसा कि अभी मैंने बताया। और पार्ट बी में आप क्या करिए, क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक का सिलेबस आप कवर करिए एनसीईआरटी की बुक से, या कोई अन्य बुक आपके पास है एससीईआरटी की तो उसको भी आप प्रेफरेंस दे सकते हैं, क्योंकि लगभग आजकल जो है एनसीईआरटी और एससीईआरटी का सिलेबस सेम कर दिया गया है, तो उससे भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, केवल आप सिक्स से क्लास ट्वेल्थ तक ही पढ़िए, हायर लेवल पर मत जाइए। अगर आपकी हायर लेवल में पकड़ है तो आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, आप इतने से ही क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या आपको पास होना, स्कोर कार्ड मिलेगा, उसके बाद अलग अलग वैकेंसी आती है तो वहाँ पर फिर आपको अलग से आवेदन करना पड़ेगा। इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद आपको जॉब नहीं मिलेगी, केवल आपको स्कोर कार्ड मिलेगा, और स्कोर कार्ड के बाद आप अलग अलग आर्मी पब्लिक स्कूल में आवेदन कर पाएंगे। ठीक है, पीजीआरटी पीजीटी के लिए भी सेम फंडा यही है कि आप ट्वेल्थ लेवल तक ही पढ़िए, इतने में आपका क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि टाइम बहुत कम है। अगर आपकी पहले से तैयारी है तब तो अच्छी बात है, अदरवाइज आपको फिर दिक्कत होगी। तो आप ट्वेल्थ लेवल तक ही पढ़िए, इतने में आप क्वालिफाई कर देंगे। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक भी दिया गया, ऐप का लिंक दिया गया, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अगर कोई क्वेरी है तो। धन्यवाद।